हेलो बच्चों, welcome to another video of krypton tutorials. इस वीडियो में हम लोग inverse Of Function के बारे में बात करने वाले हैं। फर्स्ट चीज आपको इसका डेफिनेशन समझाया जाएगा। सेकंड चीज, आप किसी फंक्शन का inverse फाइंड कैसे करते हो वो बताया जाएगा। थर्ड चीज, फंक्शन और उसके inverse का ग्राफ कैसे प्लॉट करना है वो समझाया जाएगा। Fourth point, inverse of function के Properties के बारे में अपन बात करेंगे। Properties Of Function काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों, तो उसको अच्छे से समझिएगा। और उसी प्रॉपर्टी पे एक क्वेश्चन जेई 2010 में आया हुआ भी है, तो वो क्वेश्चन मैं एंड में करवाने वाला हूँ, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी बेसिक सा कंसेप्ट है, जिसपे कि क्वेश्चन हो सकता है जेईई मेन में आ भी जाए आपके टाइम पे। तो उस क्वेश्चन को आप जरूर अच्छे से समझिएगा। बट उस क्वेश्चन को समझने के लिए आप वीडियो एंड तक देखिए, वीडियो को एंड तक देखिए और फिर आपको वो क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि उस क्वेश्चन में पहले के और भी Properties यूज हो रहे हैं और सारे Properties को मिक्स करके एक क्वेश्चन जो जेई में आया था वो मैं आपको अभी इस वीडियो में करवाने वाला हूँ। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं फिर इसको अपन, और मैं स्टार्ट कर रहा हूँ इसके डेफिनेशन से। तो देखिएगा आप, आप डेफिनेशन इसका नोट कर लीजिए। लेट एफ ए से बी में एक फंक्शन है जिसकी मैपिंग हो रही है आपकी ए से बी के बीच में। सबसे फर्स्ट चीज, फंक्शन को क्या होना पड़ेगा, one one and onto function. Then there exist a unique function, ठीक है, जी, जो कि बी से ए में मैपिंग हो रहा है। ऑब्जर्व कीजिएगा, फंक्शन की मैपिंग क्या हुई, ए से बी में, और ये फंक्शन कैसा होना चाहिए, one one and onto. तो एक ऐसा फंक्शन एग्जिस्ट करेगा जी बी से ए में। ये आपका ठीक उल्टा हो रहा है, दिख रहा है चीजें। ये अगर डोमेन बोले फंक्शन का और कोडोमेन बोले तो डोमेन से कोडोमेन चल रहा था, अगर ए से बी तो यहाँ पे क्या आ गया, बी से ए। सच दैट अगर फंक्शन में अगर x इनपुट है, अगर f के अंदर इनपुट क्या दिया x, तो आउटपुट क्या आ रहा है y। तो g के अंदर क्या होगा, अगर इनपुट y दिया तो आउटपुट क्या आ रहा है x। कहने का मतलब अगर f के अंदर आपने इनपुट 1 दिया और वैल्यू 2 आ रही है, तो g के अंदर अगर इनपुट अपन 2 देंगे तो वैल्यू क्या आनी चाहिए, 1 आनी चाहिए। For x belong to A and y belong to B। इसका भी बहुत सिंपल सा चीज है। अब f के अंदर इनपुट क्या जा रहा है, x, तो f के अंदर जो भी इनपुट जाएगा वो डोमेन की कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। तो इनपुट अगर x है तो x should satisfy condition of set A, इसलिए बोला है x belong to A। अब आउटपुट जो भी आएगा वो कोडोमेन में लाई करेगा आपका कहीं ना कहीं, तो जो आउटपुट आ रहा है y वो आपका सेट B की कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। Then g is said to be inverse of f। Clear ये पॉइंट? तो g आपका अगर ये चीज कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है तो g वाला जो फंक्शन है वो f का inverse कहलाएगा। दैट इज, इसको अपन लिख सकते हैं। अब inverse को किस तरह से लिखते हैं, y is equal to f inverse x, इसका मतलब क्या हुआ, एफ एक्स का जो inverse होगा इसकी मैपिंग क्या हो जाएगी, b से a के बीच में। B से a, क्योंकि f की मैपिंग क्या है, a से b, तो inverse की मैपिंग क्या होगी, b से a। Clear बच्चों, ये डेफिनेशन का पार्ट है, इसको और समझते हैं अपन अच्छे से। If function is one one and onto, then only its inverse, then only its inverse will exist. That is, function is invertible. क्या बोला मैंने, अगर फंक्शन वन वन है और ऑन टू है तभी उसका inverse एग्जिस्ट करेगा, और उसका inverse एग्जिस्ट करेगा मतलब उसको क्या बोलेंगे, इन्वर्टिबल। उसका inverse एग्जिस्ट करेगा मतलब उसको क्या बोलेंगे अपन, इन्वर्टिबल। तो ये एक बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है कि आपको दिया जाएगा y is equal to f x और बोला जाएगा कि बेटा चेक करके बताओ फंक्शन इन्वर्टिबल है या नहीं। It means आप क्या चेक करोगे कि वो वन वन फंक्शन है या नहीं, onto function है या नहीं। क्लियर ये पॉइंट, ठीक है। अगर इन्वर्टिबल है तो फिर उसका inverse एग्जिस्ट करेगा, और inverse किस तरह से एग्जिस्ट करेगा, अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन। एक और पॉइंट लिखिए। अब डेफिनेशन में क्या बोला था कि अगर आपका एफ एक्स में x इनपुट है तो आउटपुट y दे रहा है, तो inverse में क्या होगा, y इनपुट तो आउटपुट क्या आएगा, x आएगा। तो मतलब if x comma y lies on y is equal to fx, then y comma x will lies on y is equal to f inverse x. Clear ये पॉइंट? क्लियर? कोई दिक्कत यहां से समझिएगा। यही बोला है कि फंक्शन में अगर x इनपुट है और y आउटपुट है तो उसके inverse में इनपुट क्या होना चाहिए, y, आउटपुट क्या होगा फिर, x। इस चीज को आप मैपिंग से भी समझ सकते हो। अगर आपका ये y is equal to f x है और x की मैपिंग किसके साथ हो रही है बच्चों, y के साथ। तो यही जब inverse की बात करेंगे अपन, y is equal to f inverse x, उसमें इनपुट क्या हो जाएगा आपका y, आउटपुट क्या होगा आपका x। तो x कॉमा y फंक्शन में लाई कर रहा है तो inverse में क्या लाई करेगा, y कॉमा x लाई करेगा। ये भी पॉइंट याद रखिएगा, बहुत काम आएगा। इनफैक्ट आईआईटी में भी क्वेश्चंस आया है इस पे, डायरेक्टली तो नहीं आया है बट हाँ इनडायरेक्टली एक जैसे क्वेश्चन आया inverse में, उस क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए आपको ये कंसेप्ट कहीं ना कहीं यूज करना पड़ेगा। क्लियर ये पॉइंट? तो सिंपल सा समझिएगा कि अगर x कॉमा y फंक्शन में लाई कर रहा है तो inverse में क्या लाई करेगा, y कॉमा x। क्लियर ये पॉइंट? अब अपन आते हैं how to find inverse, how to find inverse of function. अब मैं इसकी इसका थ्योरी बता रहा हूं आपको और एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल से आपको मैं कंसेप्ट भी बहुत अच्छे से समझा दूंगा। देखिएगा, y is equal to f x आपको गिवन है from A to B. The first thing, function should be invertible. बच्चों ये जरूर ध्यान रखिएगा, अगर फंक्शन इन्वर्टिबल नहीं है तो इसका मतलब क्या उसका inverse एग्जिस्ट करेगा? Inverse ही एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो क्या तुम inverse फाइंड करोगे? बिल्कुल नहीं भाई साहब, जब एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है तो काहे का फाइंड कीजिएगा। तो फंक्शन सबसे पहले इन्वर्ट इन्वर्टिबल होना चाहिए। तो y is equal to f x हुआ। अब क्या करते हैं अपन, x और y को रिप्लेस कर दीजिए, x के बदले y चिपका दीजिए और y के बदले क्या चिपका दो, x चिपका दो। तो आपका आया x is equal to g y। Clear ये point? And next step, and find y in terms of x। क्या करना है आपको, फंक्शन दे रखा है, x और y को रिप्लेस कर दीजिए एक दूसरे से, जहां जहां x वहां वहां y, जहां जहां y वहां वहां x। फिर आपका बना x is equal to g y और फाइंड करना है आपको y in terms of x। तो यहां से आपका बनेगा y is equal to, y की वैल्यू x के टर्म में आई, वही आपका inverse है जिसकी की मैपिंग होगी b से a के बीच में। एक एग्जाम्पल से समझ, तो y is equal to f x दिया है, x के बदले y, y के बदले x, तो सारा चीज रिप्लेस कर दी, तो y के बदले x और x के बदले y, आ गया ये चीज। अब आपको क्या करना है, find y in terms of x, तो y is equal to x minus three upon में टू, तो यही आपका inverse होगा, find y in terms of x, तो ये आपका आ गया। अब इसकी मैपिंग क्या होगी भाई, फाइव कॉमा सेवन से लेके कहाँ तक, वन कॉमा टू तक। X और y को रिप्लेस कीजिए और find y in terms of x, तो यहां से आपका inverse आ जाएगा। कोई भी फंक्शन हो, कैसा भी फंक्शन हो, उसका आपका inverse आ जाएगा। अब आप सोच के देखो, आपसे ये inverse आ गया इस फंक्शन का, आपसे कोई पूछता है कि इसका inverse अब वापस से निकालो, तो जब आप इसका inverse निकालोगे वापस से तो कहाँ पहुंच जाओगे, यहीं पे पहुंच जाओगे। तो मतलब, मतलब note one, f inverse x का जो inverse होगा that is F x. Obvious चीज समझ में आ रहा होगा। अच्छा, कहीं से भी आपको ये नहीं सोचना है f inverse x is equal to one upon में एफ एक्स। बहुत सारे बच्चे होते हैं ऐसा सोचने लगते हैं कि रेडिकल्स वाला कंसेप्ट है, x की power minus one is equal to one by x, ऐसा कुछ नहीं है। तो मैंने इसको क्या बोला है कि एक आपका फंक्शन है y is equal to f x, उसका अपन ने inverse निकाला, अब उसके inverse का वापस से अपन ने inverse निकाला तो वो फंक्शन खुद आएगा आप, ठीक है। इस चीज को आप यहां से समझ सकते हैं कि आपका ये फंक्शन था y is equal to f x, अपन ने इसका inverse निकाला that is y is equal to x minus three upon में टू। क्लियर ये पॉइंट। अब ये आपका जो फंक्शन आया, अब कोई बोलेगा इसका वापस से inverse निकालो, आप सेम स्टेप रिपीट करोगे, x के बदले y, y के बदले x, तो y के बदले x रखिएगा और x के बदले y रखिएगा और find y in terms of x, that is y is equal to two x plus three. दिख रहा होगा आपको कि यही फंक्शन आया और इसकी मैपिंग क्या हो जाएगी, वन से टू से लेके फाइव कॉमा सेवन तक। तो मैं यही चीज समझा रहा था कि एक बार अगर आपने inverse फाइंड कर लिया और उस inverse का वापस से inverse फाइंड करोगे तो आपको f x again f x ही मिलेगा। तो How To Find Inverse का ये कंसेप्ट था। इसमें एक और एग्जांपल चाहो तो आप ले सकते हो। अगर आपका फंक्शन है y is equal to l n x और ये चल रहा है जीरो टू इन्फिनिटी, ये चल रहा है आपका minus infinity, find its inverse. अब ऑब्वियसली आपको चेक करना चाहिए इज फंक्शन इन्वर्टिबल और नॉट, ये आपको खुद से चेक करना है। मैं इस डिटेल में नहीं जा रहा, इस कंसेप्ट में नहीं जा रहा कि आप वन वन कैसे चेक करोगे, ऑन टू कैसे चेक करोगे, ये बच्चों आपको आना चाहिए पहले से, और मैंने भी वीडियो बना रखा है इस पार्ट पे। तो अगर आपको कहीं से भी one one many one onto into समझने में दिक्कत होता है तो वन वन मैनी वन पे एक वीडियो बना रखा है मैंने, ऑन टू इन टू पे भी एक वीडियो बना रखा है, तो आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चाहो तो वो वीडियो भी देख सकते हो। बट पहले आप इस पूरे वीडियो को कंप्लीट देखो ताकि आपको inverse समझ में आए, और आपको अगर अच्छा लगे फिर वीडियो तो फिर आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स से भी शेयर कर सकते हो एंड krypton tutorial चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। यहाँ से देखिए y is equal to f x दिया है, आप x एंड y को रिप्लेस करो, that is y के बदले x, x के बदले y। आ गया कंसेप्ट। अगले स्टेप में क्या बोलते हैं हम लोग, find y in terms of x, find y in terms of x। तो ये रहा आपका पूरा पार्ट। अब y की वैल्यू क्या आएगी आपकी, according to property of log, that is e to the power x, e to the power x आया। अब इसकी मैपिंग क्या होगी, माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी से लेके कहां तक, जीरो टू इन्फिनिटी तक। अगर x कॉमा y इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो y कॉमा x आपका इसको सेटिस्फाई करेगा। ये उस फंक्शन का इनवर्स निकालने का आपका तरीका हो गया। हाँ, इसमें क्वेश्चंस और भी टफ हो सकते हैं, बट क्या कंसेप्ट बदलेगा? ये बिल्कुल नहीं बदलेगा। हमेशा आपको ये first step and this is second step, then find y in terms of x, ये करना ही करना है। ठीक है बच्चों, अब आते हैं अपन फंक्शन एंड इसके इनवर्स के ग्राफ पे। Graph of f x and f inverse x, समझिएगा, if x comma y lies on curve then y comma x lies on y is equal to f inverse x, lies on curve y is equal to fx। ये पॉइंट मैंने पहले भी लिखा है बच्चों, अब वापस से मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ क्योंकि इसी पॉइंट से मैं एक्सप्लेन कर पाऊंगा उनके ग्राफ के बारे में। ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि आपको फंक्शन दिया जाएगा, फिर आप उसका इनवर्स निकालोगे और फिर आप इनवर्स को ले जाके प्लॉट करोगे, और फंक्शन दिया हुआ है और आप फंक्शन को भी प्लॉट करोगे। ये बहुत ही लॉन्ग मेथड है। ठीक है बच्चों, समझ रहे हो ना आप मैं क्या बोल रहा हूँ, लंबा मेथड, कि आपको y is equal to f x given है, यहां से आपने मेहनत करके y is equal to f inverse x find करी। कैसे फाइंड करी अभी पीछे बताया है। ठीक है, अब आप दोनों फंक्शन पता चल गया, ये भी और ये भी, तो फिर आप इसको भी प्लॉट किया और इसको भी प्लॉट किया अपने तरीके से। ये आपका काफी लंबा मेथड है, तो अपन इस तरीके से नहीं जा रहे, और कोई अगर आपको बता भी रहा है, समझा भी रहा है इस तरीके से जाने को, तो वो गलत बता रहा है। आप देखो कि कंसेप्ट क्या है बच्चों। यहाँ पे एक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का कंसेप्ट अगर आपको याद हो, मिरर इमेज ऑफ, समझना, mirror image of alpha comma beta with respect to line y is equal to x is beta comma, clear. ये होता है स्ट्रेट लाइन का कंसेप्ट। अगर आपने mirror image of point with respect to line पढ़ी है, वो एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है, आप वहां से प्रूफ भी कर सकते हो। हालांकि ये कंसेप्ट होता है, मैं इसके प्रूफ में नहीं जा रहा, मैं बस सिंपली इसको यूज कर रहा हूं और इसके बिना भी मैं आपको समझा दूंगा, बट इसके थ्रू आप जल्दी समझ पाओगे। तो mirror image of alpha comma beta with respect to line y is equal to x is beta comma alpha. तो ठीक उसी तरीके से अगर यहाँ पे देखो, एक लाइन लिया अपन ने y is equal to, और यहाँ पे मान लीजिए वन कॉमा टू एफ एक्स पे लाई कर रहा है, तो टू कॉमा वन कहाँ लाई करेगा, एफ इनवर्स एक्स। अगर मान लीजिए एफ एक्स पे ये सारा पॉइंट है इस तरह, ये सारा पॉइंट क्या बोला मैंने, एफ एक्स पे, तो ये जो सारा पॉइंट है वन कॉमा टू और भी पॉइंट होगा और भी पॉइंट होगा, ये सारा एफ एक्स पे लाई कर रहा है। तो अगर वन कॉमा टू है, अगला पॉइंट यहाँ पे मान लीजिए कि टू कॉमा फाइव आ गया, वो यहाँ पे है, और थ्री कॉमा सेवन आ गया, फोर कॉमा सिक्स आ गया, तो इन सब के कॉरस्पॉन्डिंग जो फोर कॉमा सिक्स है तो इनवर्स पे क्या लाई करेगा, सिक्स कॉमा फोर। जो थ्री कॉमा सेवन है इसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या आएगा, सेवन कॉमा थ्री। तो इस तरह से ये सारा पॉइंट आएगा। आया कुछ समझ में? मैं ऐसा समझा रहा हूं कि एफ एक्स पे जितना पॉइंट होगा, अगर वन कॉमा टू है तो टू कॉमा वन इनवर्स पे लाई करेगा, अगर यहाँ पे थ्री कॉमा फाइव है तो यहाँ पे क्या लाई करेगा, फाइव कॉमा थ्री। अगर फोर कॉमा सिक्स है तो यहाँ पे क्या लाई करेगा, सिक्स कॉमा फोर। अगर यहाँ पे सेवन कॉमा एट है तो यहाँ पे क्या लाई करेगा, एट कॉमा सेवन। ये जो सारा पॉइंट है ये मिरर इमेज है with respect to line y is equal to x। क्या बोला मैंने, एट कॉमा सेवन का mirror image with respect to line y is equal to x क्या आएगा, सेवन कॉमा एट, जो कि यहाँ पे आएगा। तो ये जो एफ एक्स होगा आपका, जब सारा पॉइंट ही मिरर इमेज है with respect to line y is equal to x इधर के लिए, तो इसका मतलब अपन क्या बोलेंगे, that is f x and f inverse x are mirror image of are mirror image of each other.
with respect to line y is equal to x. Fx and f inverse x are mirror image of each other with respect to line y is equal to x. दोनों एक दूसरे का मिरर इमेज होगा about the line y is equal to x. इस चीज का आपको ध्यान रखना है। और इसका क्लियर सा कंसेप्ट ये भी है, अब जो मिरर इमेज वाला पॉइंट था with respect to line y is equal to x is beta comma alpha, इसके भी इसके साथ आप बहुत सिंपली समझ पाओगे। वैसे अगर आप एक एग्जांपल देखो, अभी मैंने y is equal to l n x दिया था, इसकी मैपिंग जीरो से इंफिनिटी से लेके माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी में हुई थी बच्चों, और इसका inverse क्या आया था बच्चों, e की power x, and the mapping was from minus infinity to infinity से लेके zero to infinity. Draw graph, draw graph. अब आप देखिए ये जो आपका ग्राफ बनेगा एल एन एक्स जो है आपका, ये कुछ इस तरह का ग्राफ, एल एन एक्स आपका कुछ इस टाइप का ग्राफ बने और e की पावर x कुछ इस टाइप का ग्राफ। ये जो पॉइंट होता है आपका this is one comma zero, one comma zero का y is equal to x line के रेस्पेक्ट में मिरर इमेज क्या होना चाहिए, जीरो कॉमा वन, तो दिस पॉइंट इज जीरो कॉमा, ये एक दूसरे का आपका मिरर इमेज होता है। This is the graph of y is equal to l n x, और ये किसका बनाया मैंने, y is equal to e की पावर x। क्लियर ये पॉइंट? तो function and its inverse are mirror image of each other with respect to y is equal to x line. मतलब अगर आपने fx को प्लॉट कर लिया तो आप y is equal to x line के रेस्पेक्ट में मिरर इमेज ले लो तो वो inverse का ग्राफ आ जाए। या फिर अगर आपने inverse को प्लॉट कर लिया तो उसका मिरर इमेज ले लीजिए y is equal to x line के रेस्पेक्ट में, तो आपका फंक्शन का ग्राफ हो जाए। क्लियर बच्चों? तो ये आपको मिरर इमेज वाला जो कंसेप्ट है वो आपको अच्छे से दिमाग में रखना है। सबसे पहले inverse फाइंड करते हैं। तो inverse फाइंड करने का जो कंसेप्ट है, x और y को अगर आप रिप्लेस कीजिए, that is y square plus two y. Find y in terms of x, find y in terms of x, तो y square plus two y minus x is equal to, Now y is equal to minus two plus minus under root b square minus four a c, तो अंदर बनेगा आपका four plus four x upon में टू। आपको दिख रहा होगा कि फोर का फैक्टर अपन कॉमन ले सकते हैं, y is equal to minus one plus minus under root one plus x. अब यहाँ पे y की दो वैल्यू आई, एक तो आई आपकी minus one plus under root one plus x और एक क्या आया आपका minus one minus under root one plus x, ठीक है। अब इसमें से कोई एक ही inverse होगा, बट जो भी inverse होगा दैट इज फिक्स कि उसकी मैपिंग, अगर फंक्शन की मैपिंग ए से बी में है तो inverse की मैपिंग क्या होगी, बी से ए में। अब अगर बी से ए में हुई, ये देख के आपको पता चल रहा होगा कि जो inverse की वैल्यू होगी वो आपकी माइनस वन से क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए। Inverse जो आपको वैल्यू देगा, क्योंकि inverse की जो कोडोमेन है बच्चों वो माइनस वन से बड़ी है, तो बच्चों जो inverse वैल्यू देगा वो माइनस वन से हमेशा बड़ी देगा। और ये जो वैल्यू है आपका माइनस वन माइनस में रूट में कोई वैल्यू, मतलब ये तो एक पॉजिटिव वैल्यू है, तो माइनस वन में से कुछ और सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो माइनस वन से छोटी वैल्यू आएगा ये, तो क्या ये inverse होगा? नहीं होगा। तो इसका मतलब जो y is equal to f inverse x है that is minus one plus under root one plus x, ये आपका प्लस वाला पार्ट, ये आपका inverse हो गया इस फंक्शन। क्लियर है बच्चों? अब अपन आते हैं ग्राफ वाले पार्ट, तो समझिएगा ग्राफ वाला, हाँ ये इन्वर्टिबल है या नहीं, इसके लिए वापस से आपको one one many one check करना है। अगर आप पहले इस फंक्शन को प्लॉट कीजिए, मैं इसको नहीं प्लॉट करने वाला हूं, मैं किसको प्लॉट करूंगा, इसको। और ये क्या है अपना क्वाड्रेटिक, तो क्वाड्रेटिक तो प्लॉट करने आना चाहिए। माइनस वन के कॉरस्पॉन्डिंग अगर आप चेक करोगे तो इसकी वैल्यू माइनस वन आएगी, ये कुछ इस तरह से minus one comma minus one, और ये आपका जीरो से पास करेगा, ये कुछ इस टाइप का ग्राफ बना, ठीक है। और y is equal to x line कुछ इस टाइप का। क्लियर है बच्चों? ये आपका एक क्वाड्रेटिक टाइप की ग्राफ बनेगा, ये कुछ इस टाइप से, ये स्ट्रेट लाइन नहीं है, ऐसा मत सोचिएगा कि ये स्ट्रेट लाइन है आपका, ये कुछ इस टाइप का, ठीक है। अब ये बना, और ये क्या बनाया है मैंने, y is equal to x line बनाया, और ये फंक्शन बनाया है मैंने। अब अगर आप मिरर इमेज लोगे तो अब आप सोचो ये एक कर्व है, ये इतना सा पार्ट अगर आप सोचो, और ये एक मिरर की तरह काम कर रहा है, ऐसा सोचिएगा ये एक मिरर की तरह काम कर रहा है, तो इमेज क्या होगा, इधर तो कुछ इस तरह का पार्ट होगा, ठीक है। अब ये आपका y is equal to x line से इधर की तरफ जा रहा है, तो inverse भी आपका कुछ इस टाइप से ही जाए।
क्लियर ये पॉइंट? ऐसा नहीं है कि ये मुड़ के आपका नीचे की तरफ आ रहा है, ये कुछ इसी टाइप से चलता जाएगा, चलता जाएगा, चलता जाएगा, ये कुछ इस टाइप से चलता जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है कि ये जो ग्राफ है आपका ये मुड़ेगा, ये भी चलता जाएगा। मतलब अगर इन्फिनिटी पे वैल्यू, ऐसा सोचो कि इसमें अगर आप x infinity रखोगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, इन्फिनिटी। तो इन्फिनिटी पे क्या आ रहा है, इन्फिनिटी। तो ऐसा सोच लीजिए इन्फिनिटी कॉमा इन्फिनिटी, ठीक है। तो inverse ये फंक्शन में लाई कर रहा है, तो inverse में भी इन्फिनिटी पे क्या आएगी वैल्यू, इन्फिनिटी ही आएगी। तो ये कुछ इसी तरह का चलता जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि ये ग्राफ नीचे आके मुड़ जाएगा, ये गलत हो जाएगा फिर आप। ये आपका फंक्शन बना कहीं ना कहीं और इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये आपका inverse बनेगा। क्लियर ये पॉइंट? तो ये पूरा ग्राफ हुआ। मैंने क्या इसमें इसको देख के प्लॉट किया, क्या ये inverse फाइंड करना जरूरी था प्लॉटिंग के लिए? बिल्कुल नहीं। तो मैंने फाइंड क्यों करवाया? फाइंड इसलिए करवाया बच्चों ताकि आप सीख सको अच्छे से कि inverse क्वाड्रेटिक में inverse कैसे फाइंड करते हैं। एक लीनियर तो मैंने ले ही लिया था, एक लॉग वाली फंक्शन मैंने ले ही ली थी, तो inverse फाइंड कैसे करते हैं मैंने तीन टाइप के फंक्शंस आपको करवा दिए inverse फाइंड करते हुए। बाकी कंसेप्ट तो है ही है कि y के बदले x, x के बदले y, then find y in terms of x, inverse निकालते हैं। अब अपन एक प्रॉपर्टी पे आते हैं, then f of g x is equal to g of f x is equal to x. Clear ये पॉइंट? और इससे क्वेश्चन आया हुआ है आईआईटी में, तो बहुत ही काम का पॉइंट है, अच्छे से सुनिए, ठीक है। मैं इस प्रॉपर्टी का पहले आपको प्रूफ करवा देता हूँ, ठीक है, कैसे चल रहा है। बस सिंपल अपन मैपिंग से ही ऑब्जर्व करेंगे। एफ एक्स और जी एक्स क्या है बच्चों, एक दूसरे का inverse. तो ये अपन ने मैपिंग किया y is equal to f x के, और एक यहाँ पे ऑब्जर्व कर लेते हैं y is equal to g x के, ठीक है, दोनों एक दूसरे का inverse है। अब इसके लिए देखो ये x जा रहा है, अब अगर इस कंपोजिट फंक्शन को समझो बच्चों तो g के अंदर में क्या जा रहा है, x, तो ये आपका y is equal to g x, इस तरह से इसका मैपिंग चल रहा है, और इसमें भी मैपिंग कुछ इस तरह से। G के अंदर में इनपुट गया x, तो आउटपुट में आ गया gx। क्लियर बच्चे? आपने इनपुट दिया x तो आउटपुट में y आएगा, और y किसके बराबर है, gx के ही बराबर है भाई। यहाँ पे अगर x के बदले वन रखिएगा तो आउटपुट क्या आएगा, g1 आएगा। X के बदले अगर आप टू रखोगे तो आउटपुट क्या आएगा, g2 आएगा। तो उसी के अकॉर्डिंग अगर इनपुट x रखा तो आउटपुट क्या आया, g।
तो इसमें x comma g x lie करेगा। तो यहाँ पे अगर अपन ने इनपुट के लिए जी एक्स दे दिया तो आउटपुट क्या आना चाहिए, x आना चाहिए, क्योंकि x कॉमा जी एक्स अगर लाई कर रहा है चाहे फंक्शन पे चाहे उसके inverse पे, तो जी एक्स कॉमा एक्स अगर ये फंक्शन पे लाई कर रहा है तो ये उसके inverse पे लाई करेगा, और अगर ये फंक्शन पे लाई कर रहा है तो ये उसके inverse पे लाई करेगा। पेन जरूर देखिएगा। तो जी एक्स अगर इनपुट है तो आउटपुट क्या आ जाएगा बच्चों, एक्स आ जाएगा। अगर आप इस पार्ट को देखो तो इसमें इनपुट क्या आ गया, एक्स, तो आउटपुट क्या आया, जी एक्स। अब ये जी एक्स किसके अंदर जा रहा है बच्चों, एफ के अंदर, तो एफ के अंदर क्या आया, जी एक्स, इनपुट क्या हुआ, जी एक्स, तो आउटपुट क्या आ रहा है, एक्स आ रहा है। तो फॉग एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स। सेम चीज आप इसके लिए भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो अगर एफ एक्स और जी एक्स एक दूसरे का inverse हुआ तो fog is equal to gof is equal to x होता है। अब आप इसमें से ये एक पार्ट यूज करके देखें कि क्या आता है यहाँ से, fog x is equal to x, यहाँ से लिखा है मैंने डिफ्रेंशिएट बोथ साइड। क्लियर बच्चों? जैसे ही आप दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करोगे तो by applying chain rule f dash of g x, सबसे पहले एफ है तो इसका डेरिवेटिव, देन अंदर जाएंगे जी के, तो यहाँ पे क्या आएगा, g dash of x is equal to one. तो जी अगर inverse है एफ का तो आपको inverse का डेरिवेटिव चाहिए, that is g dash x चाहिए, where g x is inverse of f x या फिर f x is inverse of g x. तो मैं कोई एक चीज बोल के प्रॉपर्टी समझा रहा हूं कि g x is inverse of f x. तो जी डैश एक्स को क्या लिखेंगे, वन अपॉन में एफ डैश ऑफ, क्लियर है बच्चों ये? तो ये चीज आपके काम आएगी। यहाँ पे आप एक एग्जाम्पल देख सकते हो जो कि आपका जेई में भी आया हुआ क्वेश्चन है वैसे तो ये, तो आप देख सकते हैं कि एग्जाम ये आपको फाइंड करनी है। ये आपका iit jee में आया हुआ क्वेश्चन है, जेई 2010। तो जी डैश वन अपन कैसे फाइंड करें। अब आप एक चीज दिमाग में सेट कर लो, कभी भी inverse का डेरिवेटिव पूछा गया, inverse का डेरिवेटिव पूछा गया तो आपको हमेशा यही प्रॉपर्टी यूज करनी, मतलब या तो fog is equal to x use करोगे बच्चों या फिर gof is equal to x। ये कंसेप्ट है क्वेश्चन का आपका, आपको मैं आंसर फाइंड कर दूंगा। अगर आपको कंसेप्ट नहीं समझ में आएगा तो कोई नया क्वेश्चन आएगा वो आपसे सॉल्व नहीं होगा बच्चों। तो कंसेप्ट समझिएगा, क्या बोल रहा हूं मैं, कभी भी inverse का gx क्या है, fx का inverse, और ये inverse हुआ उसका डेरिवेटिव पूछा गया आपसे, मतलब यहां से स्टार्ट करें।
यहाँ पे लिखिए डिफरेंशिएट बोथ साइड, सेम चीज क्या आया, f dash of g x into में g dash of x is equal to one. आपको चाहिए जी डैश वन, तो g dash x is equal to one upon में f dash of g x. अब अगर अपन जी डैश वन देखिए, x के बदले वन पुट कर दीजिए, वन अपॉन में f dash of g one. अब g क्या है, फंक्शन का inverse. अब आपको जी वन की वैल्यू चाहिए, देखना बच्चों, y is equal to g x, x के बदले क्या रख रहे हैं अपन, वन। मान लीजिए कि इसकी वैल्यू y आई, क्लियर, तो ये तो inverse है, तो फंक्शन जो होगा आपका that is y is equal to f x, तो उसके अंदर अगर y जाएगा तो आउटपुट क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, होना चाहिए चीज। अगर inverse के अंदर वन गया और मैंने वैल्यू y मानी तो इसका मतलब फंक्शन के अंदर अगर y जाएगा तो वैल्यू क्या आनी चाहिए, वन आनी चाहिए, ठीक है। तो अब आपका fx क्या है, fx की वैल्यू यहाँ पे क्या हो रही है, वन, और fx आपको पीछे मैंने दे रखा है, that is x cube plus e की power x by two is equal to one. अब यहां से चेक करके बताओ कि x क्या पुट करें कि वैल्यू वन के बराबर हो जाए, मतलब ये कौन से x पे वन दे रहा है, तो x is equal to zero पे। तो ये पॉइंट देखिएगा बच्चों, जीरो कॉमा वन कहाँ लाई कर रहा है, फंक्शन में, तो वन कॉमा जीरो कहाँ लाई करेगा, inverse में। तो जी वन की वैल्यू क्या आ जाई, आ गई जीरो के बराबर। तो यहां से g dash of one is equal to one upon में एफ डैश ऑफ जीरो। आपको अब चाहिए एफ डैश जीरो, तो पहले तो आप एफ डैश एक्स निकालो, तो एक्स क्यूब का क्या होगा, थ्री एक्स स्क्वायर, ई की पावर एक्स बाई टू, तो ये तो वही पार्ट होगा, बट पावर का भी एक बार डिफ्रेंसिएशन होगा, दैट इज वन बाई टू। अगर आप जीरो पुट करें तो ये तो आपका जीरो हुआ, और e to the power zero that is one, ये कितना आ गया वन बाई टू। फाइनली अगर पुट कीजिए तो दैट इज टू, ये आपका आंसर। तो यहाँ पे मैं इस चीज, यहाँ पे मैं इस वीडियो को खत्म कर रहा हूँ। उम्मीद है आपको ये सारी चीजें समझ में आया होगा। कुछ प्रॉपर्टी inverse Of Function का और बचा हुआ है जो मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा, तो आप नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं। So stay tuned on Krypton Tutorials. Please like the video, subscribe the channel and hit the bell icon for instant notification. Thank you very much.